हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे Bade Logon Mein Kaag के गिरने के बारे में। फ्रेंड्स मेरे पास बहुत से कमेंट्स ऐसे आते हैं कि हम बड़े हैं, तेईस साल के हैं, चौबीस साल के हैं या उससे बड़ी उम्र के हैं और हमें काग गिरने की प्रॉब्लम हो रही है, तो हम उसको किस तरह से ठीक करें। फ्रेंड्स ये तो हम भी अच्छे से जानते हैं कि काग की एलोपैथिक में कोई भी दवाई नहीं है, क्योंकि आमतौर पर Doctor इसको मानते ही नहीं कि काग का गिरना या ऐसा कुछ होता भी है। तो हमें इसको कैसे हम घर में ठीक कर सकते हैं वो हम सीखेंगे, और किन कारणों से Bade Logon Mein Kaag गिरता है पहले हम उनको जानते हैं। तो इसके फ्रेंड्स दो या तीन कारण होते हैं जिनकी वजह से बड़ी एज में काग के गिरने की प्रॉब्लम होती है। सबसे पहला कारण तो है फ्रेंड्स सर में खुश्की का होना। फ्रेंड्स जब भी हमारे सर में बहुत अधिक खुश्की हो जाती है या गर्मी हो जाती है तब भी हमें काग गिरने की प्रॉब्लम हमारे साथ होनी शुरू हो जाती है। और सेकंड कारण है फ्रेंड्स बहुत अधिक बॉडी के अंदर कमजोरी का होना, क्योंकि जब भी हमारी बॉडी कमज़ोर होगी तो हमारी तालवा जो है या काग जो है इसके गिरने की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और थर्ड कारण है फ्रेंड्स टॉन्सिल का होना। जिन भी लोगों को टॉन्सिल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है उस वजह से भी काग गिरने की प्रॉब्लम हो जाती है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम जानेंगे कि जब हमें सर में खुश्की होती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा तालवा होता है सर के ऊपर का हिस्सा, ये सेंटर का जो पोर्शन होता है, यहाँ पे हम घी से अच्छे से मसाज करेंगे। जब हम घी से मसाज करेंगे तो फ्रेंड्स हमारे सर में जो भी खुश्की हो गई है या सर में गर्मी की प्रॉब्लम हो रही है तो काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स हमें हाथ के इस इस जगह पे सेंटर पोर्शन पे और पैरों के तलवों के अंदर भी हमें घी से मसाज करनी है। तो जब हम ऐसा करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा धीरे धीरे हमारा तालवा जो है अपनी जगह पे सेट होना शुरू हो जाता है। सेकंड कारण फ्रेंड्स हमें देखने की कमजोरी किस वजह से हो रही है कि अगर हम खाना सही से नहीं खा रहे हैं या डाइट सही से नहीं ले रहे हैं तो हमें अपने डाइट में इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए, जिससे हमारे तालवे की प्रॉब्लम कमज़ोरी की वजह से अगर हो रही है तो वो भी ठीक हो जाएगी। और थर्ड कारण है टॉन्सिल। फ्रेंड्स अगर टॉन्सिल की वजह से आपका काग गिर रहा है तो उसके लिए मैंने आपको अपने पिछली वीडियो में टॉन्सिल की वीडियो में आपको कुछ पॉइंट्स बताए थे कि जिससे हमें मसाज करने से हमारे टॉन्सिल की समस्या जो है वो काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स आज मैं आपको दोबारा वो पॉइंट्स अपने बता देती हूँ कि हमारी फिंगर्स के अंदर कौन से ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिनको दबा के हम अपने टॉन्सिल्स को ठीक कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो हमारा अंगूठे का बाहर वाला पोर्शन है इसको हमें इस तरह से मलना है ऊपर की तरफ को। जब हम इस तरह से मलते हैं तो फ्रेंड्स हमारी गले की जो नसें हैं वो धीरे धीरे सॉफ्ट पड़ने शुरू हो जाते हैं और जो टॉन्सिल की वजह से ग्लैंड्स हमारे फूल जाते हैं उनमें भी बहुत आराम मिलना शुरू हो जाता है। सेकंड पॉइंट है फ्रेंड्स ये वाला, जब हम इस तरह से अपने हाथ को बंद करते हैं तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कि ये वाला पोर्शन जब ये वाला इस तरह से अंगूठे और उंगली के लास्ट का जो पॉइंट है उसको हमें दबाना है, इस तरह से दबाना है और छोड़ना है, दबाना है और छोड़ना है। इस तरह से जब हम प्रेस करते हैं तब भी हमारे टॉन्सिल्स जो है काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं। और टॉन्सिल की वजह से अगर हमारा काग बार बार गिर रहा है तो वो भी अपनी जगह पे सेट होना शुरू हो जाता है। अब फ्रेंड्स कुछ एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगी जिसकी वजह से अगर आपकी ये टॉन्सिल की प्रॉब्लम भी नहीं है और खुश्की भी नहीं हो रही है और तब भी काग गिरने की प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको कैसे ठीक करें। तो फ्रेंड्स फर्स्ट है, आप अपने टंग को अपने तालवे से लगाइए इस तरह से। जब भी आप अपने टंग को ऊपर के पोर्शन से तालवे से लगाएंगे तो आपका जो काग है वो खिंचेगा ऊपर की तरफ को और वो अपनी जगह पे सेट होना शुरू हो जाएगा। और सेकंड जो एक्सरसाइज है फ्रेंड्स वो है आपको एक सीटी की साउंड निकालनी है इस तरह से। आपको एक हवा भर के अंदर की तरफ को खींचना है। आपको इस तरह से मैं एक बार दोबारा आपको बताती हूँ। आपको ऐसे फेस के जो पोजीशन है इस तरह से रखनी है सीटी की तरह, सांस को अंदर की तरफ को खींचना है आपको। जब आप इस तरह से जोर लगाते हैं तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कि तालवा जो है वो ऊपर को आना शुरू हो जाता है और वो जब वो गिर, जिस वजह से वो नीचे गिरा हुआ है तो वो ऊपर जब खींचेगा तो वो सेट हो जाएगा। और फ्रेंड्स थर्ड पॉइंट है कि आपको अपने जीभ से टक की आवाज़ निकालनी है इस तरह से। आपको अपने टंग को ऊपर वाले तालवे से मिला के टक ऐसे करना है इस तरह से। जब आप इस तरह से करते हैं तब भी आपका तालवा जो है वो टच करता है जीभ से और वो अपनी जगह पे सेट होना शुरू हो जाता है। फ्रेंड्स ये कुछ तरीके थे जिनको करके आप अपने तालवे को ठीक कर सकते हैं अगर बड़ी एज में आपका तालवा गिर रहा है। फ्रेंड्स एक पॉइंट और मैं आपको बता देती हूँ, जब भी आप एक्सरसाइज करें मॉर्निंग में तो आप अपने पैरों को ऊपर नीचे, जिस तरह से फ्रेंड्स हम कदम ताल करते हैं, एक पाँव नीचे एक पाँव ऊपर, इस तरह से वन टू वन टू हम अपने पैर के तले को थोड़ा सा प्रेशर दे के नीचे ऊपर नीचे ऊपर करते हैं। जब भी हम इसको धक दे के नीचे करते हैं तो तालवा जो है वो अपने आप से ऊपर चढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स ये वो तरीके थे, कुछ तरीके ऐसे थे कि जिनको करके आप अपने तालवे को ठीक कर सकते हैं और बड़ी एज में जो तालवे की प्रॉब्लम आपको हो रही है उससे आपको निजात मिल जाएगी। आई होप फ्रेंड्स इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प हो पाएगी और आपको जो काग गिरने की प्रॉब्लम हो रही है उससे आपको निजात मिल पाएगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आने वाली वीडियो में। Bye friends.